Hello dear students, welcome back to our YouTube channel De Facto classes. Dear students, आज की वीडियो के अंदर हम कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट पढ़ने वाले हैं जो Gamma Function से रिलेटेड है। यानी कि Gamma Function से रिलेटेड जब आप क्वेश्चन सोल्व करोगे तो इन रिजल्ट्स का काफ़ी यूज होगा। ये डायरेक्टली आपको पता भी होने चाहिए क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटी, जो यूनिवर्सिटीज हैं वो डायरेक्टली इन रिजल्ट का ही क्वेश्चन बना के आपको दे देती है अभी। तो पहला जो रिजल्ट है हमारा रिलेटेड टू Gamma Function वो कुछ इस टाइप से है। Some important result related to gamma function आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट जो है वो है प्रूव that कि gamma function of one by two equal to क्या होगा, अंडर रूट पाई होगा भी। ये हमें प्रूव करना है। तो चलते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ। तो सॉल्यूशन में प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखी है तो डियर स्टूडेंट्स मैंने उसके अंदर आपको एक चीज बताई थी जो मैं यहाँ डायरेक्टली लिखूंगा एज वी नो that. और उस वीडियो में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट भी कहा था कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो क्या है, relation between beta and gamma function, जो हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर पढ़ा था कि बीटा एम एन की वैल्यू क्या होती है, gamma M gamma N by gamma M plus N. ये प्रीवियस वीडियो में हम पढ़ चुके हैं। यानी कि किसी भी एम और एन के लिए ये स्टेटमेंट हमेशा क्या होगी, ट्रू होगी। क्लियर है। अब हमें चाहिए गामा वन बाई टू की वैल्यू। किसकी वैल्यू चाहिए, गामा वन बाई टू की। तो मैं क्या कर देता हूं, मैं पुट कर देता हूं जो ये m और n आपको दिखाई दे रहे हैं वन बाई टू, क्योंकि जब ये रिजल्ट ही ट्रू है हर एक m और n के लिए तो ये वन बाई टू के लिए भी तो क्या होगा, ट्रू होगा। तो मैंने ट्रू पुट कर दिया वन बाई टू, क्योंकि हमें गामा वन बाई टू चाहिए। तो जैसे ही आप वन बाई टू इस रिजल्ट के अंदर पुट करोगे, ये beta function of one by two comma one by two बनेगा equal to gamma function of one by two और gamma function of one by two by में gamma function of one by two और वन बाई टू, हाफ और हाफ को ऐड करोगे क्या होगा, वन। अब यहां से देखिए ये क्या बना अभी, beta function of one by two comma one by two equal to, अब ये gamma function of one by two और सेम उसी के साथ मल्टीप्लाई है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ gamma function of one by two और पूरे का होल स्क्वायर, और नीचे ये गामा फंक्शन है जो वन का वो क्या हो गया वन। ये प्रीवियस वीडियो का रिजल्ट है, तो हम यहाँ लिखेंगे है gamma of one equal to, ये रिजल्ट किसके इक्वल होता है, वन के। ये आपको देखो कंटिन्यूटी में वीडियो देखनी पड़ेगी, कई अगर डायरेक्टली इस रिजल्ट पे आ चुके हैं तो आपको आज की क्लास में कुछ नहीं समझ में आने वाला। पहले Gamma Function पढ़िए, उसमें क्या था क्या नहीं था वो सारा कुछ, और फिर आज की क्लास में आपको समझ में आएगा। ये रिजल्ट भी प्रीवियस वीडियो का ही मैंने लिखा है। तो ये हो गया अभी। अब हम क्या करते हैं, इस बीटा फंक्शन की वैल्यू ओपन कर लेते हैं कि बीटा वन बाई टू और वन बाई टू आप कैसे लिखेंगे। बीटा फंक्शन क्या होता है, आप जीरो से वन लिमिट लिखते हैं, एक वेरिएबल लेते हैं, मान लिया एक्स ले लिया, एक्स की पावर ये वन बाई टू है, वन बाई टू में से आप वन घटा दोगे, और यहाँ वन माइनस एक्स की पावर भी क्या होगा ऐसे ही वन बाई टू में से वन घटा दोगे, डी एक्स इक्वल टू क्या होगा, गामा of one by two और इसका होल स्क्वायर। तो ये कुछ आपको अगर याद है बीटा फ़ंक्शन तो लिख पाओगे, अगर आपको याद ही नहीं है तो आप कैसे लिखोगे फिर? तो ये हो गया अभी। अब मैं इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ कि ज़ीरो टू वन इंटेग्रल, अब ये one by two minus one करोगे, माइनस की हाफ़ पावर जो नीचे जाके क्या बन जाएगी, अंडर रूट, यानी कि नेगेटिव वन बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं, डिवाइड में अंडर रूट। ऐसे ये भी, इसको भी मैं डिवाइड में क्या लिख सकता हूँ, under root. D x equal to ये क्या हो गया, गामा, ये एफ लिखा जा रहा है बार बार, तो gamma of one by two और इसका होल स्क्वायर। तो मैं इसको आगे लिख लेता हूँ, चलो एक बार और नीचे लिख लेते हैं। अब क्या करते हैं हम भाई, हम पुट कर लेते हैं। अब ये इंटीग्रेशन सोल्व करना है तो वही क्लास ट्वेल्थ वाले मेथड, पुट करेंगे हम x को साइन स्क्वायर थीटा। क्या पुट किया, x को sine square theta, with respect to theta इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये क्या आएगा, d x equal to sine theta का डेरिवेटिव ये टू आया आगे, तो साइन थीटा, साइन थीटा क्या आएगा, कोस थीटा और डी थीटा, ठीक है ना। अब पुट किया है तो वैल्यू भी चेंज होगी। वैल्यू कैसे चेंज होगी, when x equal to zero, x equal to zero, this implies theta क्या होगा, x की जगह जीरो पुट करो, साइन किस पे जीरो होता है, जीरो पे, तो ये क्या आया जीरो। x की जगह जैसे ही आपने वन पुट किया तो sine square theta equal to one, sine theta भी वन, साइन थीटा वन होता है पाई बाई टू पे, तो this means theta equal to क्या हो गया, पाई बाई टू। तो लिमिट चली जाएगी हमारी जीरो से पाई बाई टू। मैं नेक्स्ट आगे लिखता हूँ, तो यहाँ से लिमिट है जीरो से पाई बाई टू। अब ध्यान से देखिए, one by under root x है तो वन के डिवाइड में अंडर रूट में एक्स, एक्स की जगह हमने लिखा है साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ क्या अंडर रूट में वन माइनस एक्स, तो one minus sine square theta, ताकि ये सारा चेंज हो जाए। अब डी एक्स है तो डी एक्स की जगह क्या लिखेंगे, two sine theta cos theta और डी थीटा इक्वल टू ये क्या है, gamma function of one by two और उस पूरे का होल स्क्वायर के इक्वल है, ठीक है ना। अब ध्यान से समझिए प्यारे बच्चों, ये है zero to pi by two integral, ऊपर लिखा है two sine theta cos theta upon sine square theta का under root sine theta one minus sine square theta cos square theta, under root करोगे तो कोस थीटा और ये हो गया डी थीटा। ये हमारा रिजल्ट है gamma of one by two का होल स्क्वायर। तो ये साइन थीटा कोस थीटा से कैंसिल आउट होगा, सिर्फ टू का इंटीग्रेशन बचा। टू का इंटीग्रेशन क्या होगा, टू थीटा, तो टू थीटा में हमें लिमिट पुट करनी है zero to pi by two. ये वैल्यू किसकी होगी, gamma function of one by two के होल स्क्वायर की।
तो जैसे आप पाई बाई टू पुट करोगे तो टू से टू ये क्या बचा, पाई बचा, और जीरो पुट करोगे जीरो, यानी कि ये रिजल्ट क्या बचेगा, ओनली पाई, जो किसके इक्वल है, gamma function of one by two के होल स्क्वायर के। होल स्क्वायर इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट, तो under root pi is equal to क्या बचेगा, gamma function of one by two. तो देखिए यही हमारा रिजल्ट था कि gamma function of one by two क्या होता है, अंडर रूट पाई। तो इसके साथ ही ये वाला रिजल्ट, ये जो दोनों रिजल्ट हैं ये इंपॉर्टेंट है, याद रखने हैं कि गामा वन वन के इक्वल होता है और gamma one by two under root pi के इक्वल होता है। अब ऐसा क्यों करवाया जा रहा है, क्योंकि ये रिजल्ट डायरेक्ट आप क्वेश्चंस के अंदर पुट कर सकते हैं। हम जैसे ही एक्सरसाइज सोल्व करेंगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चन सोल्व करेंगे, कहीं भी आपको ये दिखे कि सर ये गामा वन बाई टू बन रहा है तो आप उसकी जगह अंडर रूट पाई यूज कर सकते हो, क्योंकि ये जो तामझाम है ना दोबारा दोबारा नहीं करना पड़ेगा। ये एज ए क्वेश्चन भी आ सकता है, एज ए रिजल्ट भी यूज हो सकता है, तो इस वजह से ये जरूरी हो जाता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट रिजल्ट है वो कुछ इस टाइप से है, हाउ टू इवेल्युएट लिमिट है जीरो से pi by two sine to the power p x cos to the power q x d x. यानी कि अगर ऐसा कोई इंटेग्रल आ जाए तो आप कैसे सोल्व करेंगे with the help of beta and gamma function, कि साइन की पावर में सम पी हो, कोस की पावर में सम पी हो, जीरो टू पाई बाई क्या हो, लिमिट हो। तो यहाँ से देखिए प्यारे बच्चों, इसका मैं तरीका बताता हूँ आपको जो एक्सरसाइज में या क्वेश्चंस में आप यूज करोगे वो कुछ इस टाइप से है कि जीरो से पाई बाई टू है लिमिट, जीरो से पाई बाई टू, ये तो ठीक है भाई, इसमें तो कोई इशू है ही नहीं। मैं क्या करता हूँ, ये जो sine to the power p है इसको मैं ऐसे लिखूं, साइन की power p minus one x d x, यानी कि एक पावर मैंने घटा दी, वो क्यों घटाई अभी बताऊंगा मैं। उसके बाद ओ सॉरी डी एक्स तो अभी नहीं लिखेंगे, कोस की पावर में से भी एक घटा दो एक्स। अब एक एक पावर घटाई है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं साइन एक्स कोस एक्स और डी एक्स। मेरे ख्याल से अब भी वही लिखा है, क्योंकि इसमें ये वन पावर ऐड करोगे पी बन जाएगा, इसमें ऐड करोगे तो ये क्या बन जाएगा क्यू, क्योंकि एक पावर मैंने अलग कर ली और बाकी पावर क्या कर ली अलग। अब कुछ और खेल खेल खेलते हैं, और क्या खेल है, यही मैं क्या कर लेता हूँ टू से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ और टू से ही बार डिवाइड कर लेता हूँ। बात तो एक ही है, मल्टीप्लाई डिवाइड हम ऐसा कुछ कर सकते हैं हम इसको सोल्व करने के लिए। अब मैं क्या करता हूँ, ध्यान से समझिए, ये one by two integral zero to pi by two, अब ये जो है ना इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ साइन एक्स को साइन स्क्वायर एक्स की power p minus one by two, क्योंकि स्क्वायर है, यहाँ टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, वही साइन एक्स की पावर पी माइनस वन लिखा है। इसको भी कोस स्क्वायर एक्स लिख लेता हूं मैं, कोस स्क्वायर एक्स की power q minus one by two, तो मैं ऐसा लिख लेते हैं। उसके बाद ये क्या है, टू साइन एक्स कोस एक्स और डी एक्स, ठीक है भाई, ऐसा लिखा जा सकता है। अब क्या करते हैं, थोड़ा और चेंज कर लेते हैं। One by two, zero to pi by two limit है, ये तो साइन स्क्वायर है ही, साइन स्क्वायर एक्स की power p minus one by two, इस कोस स्क्वायर एक्स को भी मैं one minus sine square x लिख लेता हूँ की power q minus one by two, और इधर है ये two sine x cos x और डी एक्स। ये ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो आपने सोल्व कैसे करना है, डायरेक्टली रिजल्ट पर जाएंगे हम। तो अब क्या करते हैं, मैं पुट कर लेता हूं। अगर मैं इस साइन स्क्वायर एक्स का टी बना दूं तो मेरे ख्याल से आपको दिक्कत नहीं होगी, ये t into one minus t की पावर समथिंग बन जाएगा और ये बीटा फंक्शन में कन्वर्ट हो जाएगा। अब वो देखिए कैसे, साइन स्क्वायर एक्स का derivative with respect to x करोगे क्या बनेगा, two sine x cos x d x equal to d t. अब ठीक है, पुट तो कर दिया, लिमिट देखो, when x is equal to zero, when x is equal to zero तो t की वैल्यू क्या होगी भाई, देखिए साइन जीरो जीरो तो t क्या हो जाएगा जीरो। अगर x की वैल्यू पाई बाई टू है, sine pi by two one, one का स्क्वायर वन, तो दिस मीन्स t की वैल्यू क्या होगी वन, तो लिमिट भी हमें जीरो से वन चाहिए थी वही मिल गई। तो अब इसको चेंज कर लेते हैं, integral equal to zero to one चली गई लिमिट, बाहर ये वन बाई टू पड़ा है, ये तो कॉन्स्टेंट है। साइन स्क्वायर एक्स का बनाएंगे t, तो जिसकी पावर हमें क्या मिली p माइनस वन बाय में टू, इसकी जगह हम क्या लिखेंगे वन माइनस टी की power q minus one by two, और two sine x cos x d x इसकी वैल्यू क्या होगी डी टी होगी भी, ठीक है ना, इसकी वैल्यू क्या होगी डी टी होगी। अब प्यारे बच्चों ये जो इंटेग्रल चल रहा है आपको कुछ दिखाई दे गया होगा कि वन बाई टू तो एज इट इज, हम इसको बीटा फंक्शन की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं क्योंकि बीटा ही फंक्शन लिखा हुआ है, वेरिएबल की पावर वन माइनस वेरिएबल की पावर, तो इसको मैं लिखता हूँ बीटा फंक्शन ऑफ, इसमें वन जोड़ना है, p minus one by two में वन जोड़ दो comma q minus one by two में भी वन जोड़ दो, ये क्या है बीटा फंक्शन हो गया। इंटेग्रल की वैल्यू दी साई। अब ध्यान से समझिए, ये जो इंटेग्रल की वैल्यू आई है मैं यहाँ लिख लेता हूँ, integral equal to one by two beta p minus one by two plus one और q minus one by two plus one. इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ध्यान से समझना, ध्यान से समझने का अर्थ क्या हुआ कि ये वन बाय टू तो एज इट इज है, बीटा एम एन लिखा हुआ है, beta M N, beta M N किसके इक्वल होता है, गामा किसका, इसका gamma same p minus one by two plus one का गामा, और इनटू में gamma q minus one by two plus one का गामा और डिवाइड में m प्लस एन, इनकी gamma of p minus one by two plus one और प्लस में q minus one by two और प्लस में वन, इसका गामा हो गया। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, जो इंटीग्रल आया वन बाय टू बीटा, अब इसमें जब टू आप जोड़ोगे एलसीएम लेके टू माइनस वन वन, तो ये क्या बनेगा p plus one by two और ये बना q plus one by two, ये इक्वल टू होगा, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ वन बाय टू इंटू में gamma of p plus one by two into में gamma of q plus one by two same हो गया, और इधर gamma of p plus one by two plus q plus one by two, यानी कि ये रिजल्ट हो गया अभी। यानी कि डायरेक्टली अब आप यहाँ से क्या लिख सकते हैं कि ये जो मैंने लिखा था zero to pi by two की sine to the power p x cos to the power q x और डी एक्स, उसकी जगह आप डायरेक्टली ये वाला रिजल्ट भी यूज कर सकते हैं, उसकी जगह आप ये वाला रिजल्ट भी यूज कर सकते हैं, जैसे आपको पी और क्यू दिखे। तो ये दो रिजल्ट आ गए यहाँ। इसको अगर आप बीटा फंक्शन में कन्वर्ट करना चाहें तो वन बाय टू इंटू ये लिखो, यानी पी में वन जोड़ के बाय टू, क्यू में वन जोड़ के बाय टू, बीटा में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर इसमें लिखना है गामा में तो आप इसको गामा में भी कन्वर्ट कर सकते हो। क्योंकि अब एक चीज का ध्यान रखना, जब भी आपको ऐसी कोई फॉर्म दिखे कि साइन की पावर पी एक्स कोस की power q x d x और जीरो टू पाई क्या हो, अब देखो लिमिट भी यही होनी चाहिए, कहीं सोचो जीरो से वन होगा, नहीं, zero to pi by two. अगर ऐसा कोई भी क्वेश्चन आपको दिखता है तो आप डायरेक्टली उसको बीटा फंक्शन और Gamma Function की फॉर्म में सोल्व कर सकते हैं। और कई बार हमसे ऐसे क्वेश्चन पूछेगा भी कि यहाँ मान लिया पी की वैल्यू फाइव, क्यू की value six, five, sine to the power five cos to the power six x d x हो गया। अब बोलेगा इसको बीटा की फॉर्म में ये वाला प्रूव करो। अब ये तो हमने ऑलरेडी प्रूव कर दिया, पी की जगह वैल्यू रख दो फाइव, क्यू की वैल्यू सिक्स रख दो, तो ये जो भी बनेगा बीटा और गामा की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। ये साइन इंटू कोस की अगर पावर समथिंग है तो उसको बीटा और गामा में कैसे कन्वर्ट करना है, ये कंप्लीट प्रोसीजर मैंने यहाँ बता दिया आपको। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा रिजल्ट है वो है डुप्लीकेशन फॉर्मूला। नाम इसका डुप्लीकेट है लेकिन है एक्चुअल में ओरिजिनल फॉर्मूला, यानी कि काफी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है आज के वीडियो के हिसाब से, यानी कि इसको बहुत ही अच्छी तरीके से समझना है। और अभी जो प्रीवियस में हमने दो रिजल्ट पढ़े उन्हीं का इसके अंदर यूज होगा, यानी कि उनकी इंपॉर्टेंस भी आपको इसमें समझ में आएगी। तो ये रिजल्ट क्या कहता है, to show that according to duplication formula कि gamma function of m into gamma function of m plus one by two is equal to होता है under root pi upon two to the power two m minus one into gamma function of two m. तो डियर स्टूडेंट्स, इसको प्रूव करने के लिए हम्म, हम यहाँ लिखेंगे सॉल्यूशन। अभी हम इसको प्रूव करने वाले हैं। सॉल्यूशन में हम लिखेंगे as we know that, as we know that अब आप बोलोगे सर अगर पहले से जानते हैं प्रूव क्या करेंगे? अब इसको नहीं जानते हुए इसको तो मैं अभी बताऊंगा, हम क्या जानते हैं वो मैं यहाँ लिखूंगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि बीटा एम कोमा एम की वैल्यू क्या होगी, तो आप लोग बता दोगे यस सर हम इसको जानते हैं, बीटा फंक्शन हम पहले मिल चुके हैं इस बीटा फंक्शन से। तो वो क्या है, जीरो टू वन लिमिट होगी, यहाँ एक वेरिएबल होगा उसकी पावर में एम माइनस वन आएगा, स्टार्टिंग वाले वे से वन माइनस करेंगे, फिर वन माइनस एक्स और उसकी पावर में इसमें से वन घटा के यानी कि m minus one d x. ये बीटा फंक्शन होता है, इसको हम अच्छी तरीके से जानते हैं, इसको हम पढ़ चुके हैं। अब इसको इसमें कैसे कन्वर्ट करना है वो मैं आपको बताऊंगा। अब इसके अंदर हम यहाँ पुट कर लेते हैं x को साइन स्क्वायर थीटा, वो क्यों किया वो भी बताता हूं। डेरिवेटिव करोगे तो यहां से आया dx और यहाँ टू पावर आगे साइन थीटा, साइन थीटा का डेरिवेटिव कोस थीटा और डी थीटा। अब वेरिएबल चेंज हुआ है x टू थीटा, तो वैल्यू यानी कि लिमिट भी चेंज होगी। When x is equal to zero, when x is equal to zero तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, यानी कि sine theta is equal to zero हो जाएगा, तो ये थीटा भी इक्वल टू जीरो। और जब x की वैल्यू वन है, दिस इंप्लाइज थीटा की वैल्यू क्या होगी, x की जगह वन रखोगे तो sine theta is equal to one, one किस पे होता है पाई बाय टू पे, तो लिमिट हमारी चेंज होगी zero to pi by two. तो अब ये जो बीटा एम कोमा एम है इसमें क्या हुआ, लिमिट आई हमारी यहाँ से यहाँ से जीरो से पाई बाय टू, ठीक है ना, लिमिट जीरो से पाई बाय टू है। एक्स की जगह आप क्या लिखोगे, साइन स्क्वायर, तो साइन स्क्वायर थीटा की पावर में m माइनस वन और यहाँ वन माइनस एक्स, एक्स की जगह क्या लिखेंगे, साइन स्क्वायर थीटा की पावर m माइनस वन, और जो dx है उसकी जगह आप क्या लिखोगे, two sine theta cos theta और डी थीटा, आप ये लिख दोगे। अब ये टू कॉन्स्टेंट है, इसको ले लो बाहर, तो ये जो बीटा एम कोमा एम की वैल्यू है ये क्या है, टू आया बाहर, जीरो से लेके पाई बाय टू लिमिट है। अब देखिए इस साइन स्क्वायर थीटा को मैं क्या लिख सकता हूं, साइन थीटा की पावर, ये टू है ना जो ऊपर ले जाता हूं मैं, टू एम माइनस टू, ठीक है ना, one minus sine square theta क्या होता है, कोस स्क्वायर थीटा, और उसको मैं लिख सकता हूँ कोस थीटा की पावर, वो जो स्क्वायर वाला टू है उसके ऊपर multiply two m minus two, यहाँ हुआ साइन थीटा और कोस थीटा और डी थीटा। अब बेस सेम है तो पावर ऐड कर देते हैं, तो यहाँ टू लिमिट है जीरो से पाई बाय टू। अब साइन थीटा की पावर देखो क्या बचेगा, टू एम माइनस टू और ये प्लस का वन, तो यानी कि two m minus one power बची। ऐसे ही कोस थीटा की भी power two m minus one और डी थीटा, तो ये हमारे पास बच गया। सेम बेस में पावर ऐड हो जाती है, आपको पता होगा। तो ये आया टू, जीरो से पाई बाई टू लिमिट है। अब क्या करेंगे, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, ये कोस थीटा है, sine theta into cos theta की power two m minus one और डी थीटा। बात तो एक ही है ना, दोनों की पावर सेम थी तो मैंने ऐसे लिख लिया। अब मैं इसको टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर देता हूँ। तो जैसे आप टू से डिवाइड करेंगे तो नीचे वाले टू की भी पावर ये है, ये बाहर आ जाएगा। तो इसको हम लिखेंगे टू, ये पहले था, upon two to the power two m minus one integral zero to pi by two, ये क्या बना साइन टू थीटा, तो साइन टू थीटा की power two m minus one d theta. ये बीटा एम एम की वैल्यू चल रही है अभी, ये ध्यान रखना। ये भी बीटा एम कोमा एम है, ये भी बीटा एम कोमा एम है, ये भी बीटा एम कोमा एम है, इसकी वैल्यू चल रही है। अब प्यारे बच्चों क्लास ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा कि जब साइन टू थीटा का इंटीग्रल आ जाता है तो हम क्या खेल खेलते हैं, वो खेल मैं आपको यहां बता दूं, ठीक है ना, बोर्ड डिवाइड करके। अब वो खेल हम इस तरीके से खेलेंगे, इसके अंदर मैं पुट कर दूंगा ये जो टू थीटा है इसको टी, क्या पुट कर देंगे टू थीटा को टी, यानी कि एक सिंगल एंगल बना देंगे, टू थीटा है ना सिंगल में। तो अब इसका डेरिवेटिव करोगे टू थीटा का d theta equal to क्या हो गया डी टी, तो जो डी थीटा आया वो क्या हो जाएगा हाफ डी टी हो जाएगा, यानी कि टू इधर आ जाएगा। अब थीटा टी में कन्वर्ट हुआ है तो लिमिट भी चेंज होगी इंटीग्रेशन की। When theta is equal to zero, this means t भी क्या है जीरो। जब थीटा क्या था pi by two, this means t की वैल्यू क्या हो जाएगी पाई। ध्यान से देखिए जीरो से पाई बाई टू था, यहाँ पाई बाई टू रखोगे टू से टू कैंसिल, टी क्या हो गया पाई। तो अब लिमिट चेंज होगी जीरो टू पाई, तो बीटा जो एम एम की वैल्यू होगी वो क्या बनेगी, ध्यान से देखिए, ये बाहर लिखा पड़ा है एज इट इज, तो two upon two to the power two m minus one, limit हुई जीरो से पाई, जीरो से पाई, और साइन टू थीटा है, टू थीटा की जगह लिख दिया टी, और की पावर है two m minus one, two m minus one, और डी थीटा की जगह हाफ डी टी है, तो डी टी मैं यहां लगा लेता हूं, हाफ मैं यहां लगा लेता हूं, तो ये कौन सा बाहर ले लिया। अब इस टू से ये वाला टू क्या हुआ कैंसिल आउट। अब एक और खेल है, ध्यान से समझिए, beta m m equal to, अब ये टू से टू कट गया, अब मैं दोबारा भी इसको ऐसे लिखूंगा इस टू को यहाँ नहीं लगाते, यहाँ तो लिखता हूँ मैं वन अपॉन टू की power two m minus one. अब मैं यहाँ फिर टू लगा देता हूँ। अब आप बोलोगे सर ये क्या कर रहे हो, अभी तो कैंसिल आउट किया था, अभी फिर लगा दिया, कैसे लगाया वो मैं बताऊंगा। तो अब लिमिट मैं जीरो से पाई बाय टू में तोड़ देता हूँ। ये जीरो से पाई लिमिट थी, मैं जीरो से पाई बाय टू लिख रहा हूँ, और यहाँ sine t to the power two m minus one d t. अब ऐसा मैंने क्यों लिखा, तो डियर स्टूडेंट्स क्लास ट्वेल्थ में एक रिजल्ट ये भी आता था इंटीग्रेशन में, ये ध्यान रखना कि लिमिट अगर जीरो से टू ए हो, f of x d x हो, तो आप उसको टू इंटू जीरो से ए लिमिट बना सकते हो f of x d x. लेकिन ऐसा कब होगा, if f of two a minus x equal to f of x के ही इक्वल हो। ये प्रॉपर्टी जो इंटीग्रेशन का मैंने यूज किया है, f of two a minus x यानी कि टू का टू ए का meaning two pi, sine two pi minus x क्या होता है, साइन एक्स ही होता है, यानी कि कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इसमें हम ऐसा कर सकते हैं। तो ये टू दोबारा से फिर आ गया, तो अब ये आया beta m m equal to, ये टू फिर ऊपर आया, two upon two to the power two m minus one, zero से पाई बाई टू। अब इसको मैं लिखने का तरीका ना चेंज कर देता हूँ, साइन टी, टी, साइन टी की जो पावर है टू एम माइनस वन, इसको मैं लिख देता हूँ कोस टी की पावर जीरो और डी टी। अब something to the power zero one होता है, ऐसा हम लिख सकते हैं। रीजन क्यों लिखा ऐसा, क्योंकि ये रिजल्ट अभी मैं पढ़ा के हटाऊं कि जीरो से पाई बाई टू साइन की पावर में पी और कोस की पावर में क्यू अगर हो, यानी कि जो ये वाला सिस्टम है ये क्या है पी, और ये वैल्यू है ये क्या है क्यू। अगर हम उस रिजल्ट के हिसाब से इसको लिखें, पहले मैं बीटा एम एम को लिख दूं इस साइड वाले को, बीटा और गामा का रिलेशन क्या होता है, वो होता है gamma m, gamma m by में इन दोनों को जोड़ दो, m plus m gamma of two m. ये बीटा और गामा का रिलेशन प्रीवियस वीडियो से लिखा है मैंने, आप वहां से चेक कर सकते हैं अगर आपको नहीं पता। ये क्या आया, two upon two to the power two m minus one. अब इस रिजल्ट की वैल्यू क्या थी, जीरो से पाई बाई टू साइन की पावर पी कोस की पावर क्यू। ध्यान से देखिए, gamma function of p plus one by two, यानी कि पी की वैल्यू क्या है two m minus one plus one by two, into में gamma function of q plus one और बाय में टू अपॉन यहाँ क्या था gamma of p plus one by two, यानी कि टू एम माइनस वन और इसमें plus one by two plus में क्यू प्लस वन और बाय में टू, इसका गामा फंक्शन। तो इसी का रिजल्ट हमने यूज किया डायरेक्टली, वो मैंने पहले भी बताया था, हम रिजल्ट यूज करेंगे। तो अब यहां से देखिए gamma m gamma m upon gamma two m equal to two upon two to the power two m minus one. अब देखो माइनस वन प्लस वन कट गया, two m by two only क्या बचा गामा एम, यहां से जीरो यानी कि वन बाई टू बचा gamma of one by two, यहां से ये वन से one cancel, two m by two यानी कि गामा एम बचा, और यहां से वन बाई टू तो gamma of m plus one by two, ये नीचे बच गया अभी, समझ रहे हो प्यारे बच्चों। अब एक गामा एम से एक गामा एम क्या होगा, कैंसिल आउट, क्लियर, क्योंकि ये पूरे का गामा था इसका, कहीं ये सोचो इसका गामा अलग से और प्लस में अलग से, ये गामा जस्ट डिनोट करता है इसका आगे जो भी होता है, ठीक है ना। तो ये वैल्यू आई। अब हम क्या करते हैं, इसको ले आते हैं यहाँ ऊपर, तो ये बनेगा गामा एम इंटू में gamma m plus one by two, क्योंकि लेफ्ट साइड में हमें यही रिजल्ट चाहिए। और इधर क्या है, हम्म, हाँ एक और इस रिजल्ट में जो लगता है ना साथ में एक वन बाई टू भी लगता है, वन बाई टू इंटू में दिस, अभी हमने पढ़ा था क्योंकि टू कैंसिल आउट होगा ना, ये मैं लिखना भूल गया, वन बाई टू। तो वन बाई टू जैसे आप करोगे यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये ऊपर वाला टू हो गया गायब। ऊपर क्या बचा, gamma of one by two, जिसकी वैल्यू वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने क्या बताई थी, अंडर रूट पाई होगी, तो मैंने अंडर रूट पाई लिख दिया। अपॉन में ये क्या है, two to the power two m minus one, और ये जो इधर वाली वैल्यू है ये उधर मल्टीप्लाई में जाएगी, यानी कि गामा ऑफ टू एम। तो अब ध्यान से देख लीजिए, जो हमें रिजल्ट प्रूव करना था क्या ये वही रिजल्ट है सेम जो स्टार्टिंग में लिखा हुआ है और ये वाला रिजल्ट। अब एक बार अच्छी तरीके से चेक कर लीजिए दोनों सेम है या दोनों में डिफरेंस है। सेम है तो मेरे ख्याल से ये सही आपको समझ में आ जाना चाहिए। बिल्कुल आसान सा टॉपिक है डुप्लीकेशन फॉर्मूला, कहाँ से आया, क्यों आया और कैसे बना, सारा बता दिया अभी, ठीक है ना। यहाँ पे इस चीज का ध्यान रखना है भी ये रिजल्ट आपको पता होना चाहिए कि हमने यहाँ से ये कैसे लिखा है, one by two into gamma of p plus one by two into gamma of q plus one by two upon gamma of p plus one by two plus में q plus one by two, ठीक है ना। ये रिजल्ट आपको पता होना चाहिए क्योंकि मैं यहाँ नीचे लिख भी देता हूँ, जीरो से पाई बाई टू लिमिट, अभी जो हमने पढ़ा है sine to the power p x cos to the power q x d x equal to, ये होता है one by two gamma of p plus one by two into gamma of q plus one by two upon gamma of p plus one by two plus q plus one by two, यानी कि इस रिजल्ट का हमने यहाँ पे यूज किया है अभी, ठीक है ना, वन बाई टू के साथ, और यहाँ पे रिजल्ट यूज करके ये बन गया हमारा डुप्लीकेशन फॉर्मूला। नाम डुप्लीकेट है, एक्चुअल में ओरिजिनल चीज है, पेपर में काम आएगी, एक्सरसाइज के बहुत सारे क्वेश्चन सोल्व करवाएगी, तो इसको बिल्कुल ध्यान से ले, ध्यान से पढ़ना है, हर एक इस स्टेप पे नजर होनी चाहिए कहाँ से क्या आया और कैसे आया। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट रिजल्ट है वो कुछ इस टाइप से है, टू प्रूव दैट कि gamma function of n plus one by two equal to this होगा, यानी कि जो राइट साइड में लिखा है, तो इसको भी देख लेते हैं अभी। तो सॉल्यूशन में हम लिखेंगे स्टार्टिंग में, ये हो गया सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में सेम वही step, as we know that as we know that अब gamma of n plus one by two की वैल्यू निकालनी है तो हम हेल्प लेंगे बीटा फ़ंक्शन की। तो मैं अगर यहाँ ये लिख दूँ कि beta of n plus one by two comma n plus one by two, यानी कि सेम वैल्यू ले लेते हैं। तो बीटा फ़ंक्शन को आप अच्छी तरीके से जानते हैं, तो इक्वल टू क्या लिखोगे, यहाँ आएगा लिमिट जीरो से वन, एक वेरिएबल ले लेते हैं x, जिसकी पावर में इसमें से एक कम होके जाएगा, यानी कि n plus one by two और माइनस वन, तो यहाँ से बचेगा n minus one by two और वन माइनस एक्स की पावर में भी क्योंकि सेम है तो n minus one by two और ये हो गया dx। इसमें से वन माइनस करके मैंने यहाँ लिखा है। जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो हम पुट करेंगे x की वैल्यू को साइन स्क्वायर थीटा, जैसे अभी प्रीवियस रिजल्ट में किया था। जैसे आप x को साइन स्क्वायर थीटा पुट करते हो, then differentiating both side we get x equal to ये dx हो गया, और यहाँ से टू साइन थीटा और साइन थीटा का डेरिवेटिव कोस थीटा और ये क्या होगा डी थीटा। अब वेरिएबल चेंज हुआ x से थीटा, दिस मींस लिमिट भी चेंज होगी। When x is equal to zero this implies जो थीटा की वैल्यू क्या होगी वो जीरो, और जब x वन है तो सेम वही पीछे वाला केस, थीटा की वैल्यू क्या होगी पाई बाई टू होगी। तो अब यहाँ से ये जो बीटा है, beta n plus one by two comma n plus one by two as it is, और जो राइट साइड में चेंज हुआ वो लिमिट जीरो से चली गई पाई बाई टू, x की जगह आप साइन स्क्वायर लिखेंगे, sine square theta to the power n minus one by two, यहाँ वन माइनस साइन स्क्वायर है तो one minus sine square theta को आप क्या लिखेंगे कोस स्क्वायर थीटा, और कोस स्क्वायर थीटा की पावर है n minus one by two, और जो dx है उसकी जगह आप लिखेंगे two into sine theta cos theta और डी थीटा, इस तरीके से। अब ये टू कॉन्स्टेंट आप बाहर निकाल सकते हो, तो ये टू आया बाहर, लिमिट है zero to pi by two. अब ध्यान से देखिए यहाँ साइन की पावर को क्या लिखा जा सकता है साइन थीटा, इस टू के आप ऊपर मल्टीप्लाई करो, ये बना टू एन माइनस टू से टू कैंसिल आउट हुआ माइनस वन, और यहाँ साइन थीटा की पावर क्या है प्लस वन है। ऐसा ही कोस के साथ होगा तो कोस थीटा की पावर भी सेम बनेगी, टू के ऊपर मल्टीप्लाई करोगे टू एन माइनस वन और ये क्या हो गया प्लस का वन और ये डी थीटा। तो इसको कुछ इस तरीके से लिखा जा सकता है टू और ये लिमिट है zero to pi by two, ये साइन थीटा कोस थीटा दोनों की पावर सेम है तो साइन थीटा और ये हो गया cos theta, sine theta cos theta complete की जो पावर है वन से वन कैंसिल आउट हुआ टू एन बची और ये हो गया डी थीटा। अब सेम वही पीछे वाला केस टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर लेते हैं। ये जब टू बाहर आएगा तो ये ऊपर तो टू है ही, ये टू की पावर में क्या आएगा टू एन, यहाँ integral zero to pi by two, ये टू साइन थीटा और कोस थीटा बन जाएगा साइन टू थीटा और पावर में है टू एन डी थीटा।
अब ये बीटा फंक्शन यहाँ लेफ्ट साइड में चला हुआ है, इसका ध्यान रखना। तो सेम वही प्रोसीजर, अभी आप यहाँ क्या पुट करोगे, पुट करोगे टू थीटा को इक्वल टू टी, ताकि two d theta equal to d t हो जाए, और जो डी थीटा है equal to half of d t बने भी, हाफ ऑफ डी टी। अब लिमिट भी चेंज होगी, when theta equal to zero this implies t भी जीरो होगा, theta equal to pi by two this implies t की वैल्यू पाई, वही पीछे वाला कंसेप्ट है, पाई बाई टू रखोगे तो टी की वैल्यू क्या होगी, पाई। अब जो ये इंटेग्रल चेंज हुआ, यहाँ हम लिखेंगे beta n plus one by two n plus one by two, ये left side as it is, right side में जो चेंज हुआ है ये as it is two upon two to the power two n, integral zero से पाई चला गया, टू थीटा की जगह टी रखेंगे तो ये क्या बना, sine t to the power two n, और जो डी थीटा है उसकी जगह half of d t, half of d t का मीनिंग यानी कि ये हो गया डी टी और ये बाय में ऐसे टू लिख सकते हो, इस टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि कॉन्स्टेंट है, बाहर निकाल लोगे जैसे मर्जी आप इसको समझो, इक्वल टू ये आया वन बाय में two to the power two n. अब इसके साथ भी वही खेल खेलते हैं जो अभी प्रीवियस रिजल्ट भी किया था, इसको मैं डबल कर देता हूँ इंटेग्रल को और लिमिट कर देता हूँ zero to pi by two, यहाँ लिखते हैं sine t to the power two n using the property of integration, और इसके साथ मैं लगा देता हूँ कोस टी की पावर में, ये है जो कोस टी की पावर जीरो और ये हो गया डी टी। अब ये प्रॉपर्टी दोबारा नहीं बताई जाएगी कि कौन से वाली प्रॉपर्टी यूज की है, property of integration zero to two a f of x equal to होता है two into zero to a limit f of x d x if f of two a minus x equal to f of x. अब इस रिजल्ट का हम यूज करते हैं, यहाँ लेफ्ट साइड में बीटा फंक्शन है, राइट साइड में ये चल रहा है, ये वही रिजल्ट हो गया जीरो से pi by two sine to the power p और इस तरीके से कोस की पावर में क्यू। पहले हम लेफ्ट साइड वाले को ओपन करते हैं, beta n plus one by two beta n plus one by two, इसका रिलेशन गामा फंक्शन के साथ क्या होता है, ये लिखा जाएगा gamma of n plus one by two into gamma of n plus one by two upon gamma of n plus one by two plus में n plus one by two, ये रिजल्ट बन गया। राइट साइड में देखो ये two as it is upon two to the power two n, ये भी एज इट इज। इसका खेल क्या बनेगा, one by two into gamma of p plus one by two, p की वैल्यू क्या है two n, two n plus one by two into में जो क्यू है q plus one by two उसके बाद यहाँ आएगा gamma of p plus one by two यानी कि two n plus one by two और प्लस में q plus one by two, इस तरीके से। तो इस टू से ये टू कैंसिल आउट हुआ, क्लियर है अभी? ये चीज एज इट इज, तो gamma of n plus one by two gamma of n plus one by two upon, यहाँ ऐड होगा n plus n two n, तो गामा टू एन और हाफ और हाफ क्या हो गया वन, तो gamma of two n plus one हो गया। अब इक्वल टू वन बाय में two to the power two n, two to the power two n. यहाँ देखो अलग अलग डिवाइड करो आप, टू एन बाई टू यानी कि एन बचा तो गामा एन और प्लस ये क्या बचा वन बाई टू, तो ये gamma n plus one by two हो गया। और ये क्या है gamma one by two, gamma one by two की वैल्यू क्या होती है अंडर रूट पाई अपॉन, यहाँ देखिए ये एन बचा गामा ऑफ एन, अलग अलग डिवाइड करोगे two n by two n plus one by two और प्लस वन बाई टू यानी कि गामा एन प्लस वन होगा इस तरीके से। अब gamma n plus one by two m n plus one by two ये कैंसिल आउट हुआ। रिजल्ट हमें क्या चाहिए, सिर्फ ये वैल्यू चाहिए, तो इसको हमें राइट साइड लेके जाना पड़ेगा। तो यहाँ gamma of n plus one by two की वैल्यू क्या होगी, ये अंडर रूट पाई कॉन्स्टेंट है, आप ऐसे लिख सकते हैं upon two to the power two n, ये जाएगा ऊपर तो gamma of two n plus one upon gamma of n plus one. तो ये हो गया अभी आपका कंप्लीट रिजल्ट कि जो हमें प्रूव करना था ये एट द एंड, ठीक है ना। तो ये एंड पार्ट है। अब आप दोनों मैच कर सकते हैं कि gamma n plus one by two जो रिजल्ट है वो इसी के इक्वल है कि नहीं। तो gamma n plus one by two equal to this, यही हमें प्रूव करना था। तो ये रिजल्ट कंप्लीटली डिपेंडेंट है प्रीवियस रिजल्ट पे। तो इस रिजल्ट के साथ ही हमारे जो इस एक्सरसाइज के जैसे भी है Gamma Function से रिले, जो रिलेटेड इंपॉर्टेंट रिजल्ट है वो होते हैं फिनिश। आज की वीडियो के अंदर मैंने आपको चार रिजल्ट बताए हैं, gamma of one by two equal to under root pi, दूसरा रिजल्ट और sine to the power p sine to the power q, फिर डुप्लीकेशन फॉर्मूला और ये लास्ट है जो फोर्थ। ये चारों रिजल्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन रिजल्ट के बिना आप एक्सरसाइज सोल्व नहीं कर पाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक्सरसाइज 2.2 के क्वेश्चंस के साथ। तो तब तक के लिए देखते रहिए de facto classes.